फैशन इंडिस्ट्री की ये मशूर हस्ती कभी दो वक्त की रोटी के लिए भी हुआ करती थी मोहताज अपनी आखों में सुनहरे भविशे का सपना संजो कर ना जाने कितने ही लोग सपनों की मायान गरी मुंबई का रुख करते हैं लेकिन यहां हर किसी के सपनों को उड़ान नहीं मिलती है यहां अपने सपनों को वही साकार कर पाता है जिनके हौंसले बुलंद होते हैं आज हम आपको एक ऐसी ही महिला के काम्याबी की कहानी बताने डा रहे हैं जो घर से भाग कर मुंबई आई थी जिसके पास उस वक्त ना तो खाने को पैसे थे और ना ही पहनने के लिए कपड़े लेकिन अपने अटूड विश्वास और मजबूत एरादों के दम पर देखते ह वो फैशन इंडिस्ट्री की एक मशूर हस्ती बन गई बलेवुड एक ट्रेस से इसकी ड्रेस करती हैं डिजाइन काम्याबी की ये दिल्चस्प कहानी है फैशन इंडिस्ट्री की जानी मानी हस्ती वैशाली शंडागुले की आपको बता दें की वैशाली फिल्म समर में अपने ट्रेडिशनल और मॉडलन फ्यूजन के जबरदस्त कलेक्शन से सब के होश उड़ा दिये थे 18 साल की उमर में खाली हाद घर से भागी मध्यप्रेदश के छोटे से शहर विदिशा के एक रूडिवादी परिवार से तालुक रखने वाली व्यशाली शंडागुले जब 18 साल की थी तब उनके घरवाले जबरान उनकी शादी कराना चाहते थे लेकिन शादी से बचने के लिए वो खाली हाद घर से भाग निकली तब उनके पास ना तो खाने को पैसे थे और ना ही कपड़े थे व्यशाली बगेर पैसों के घर से भाग कर स्टेशन पहुँची और वहाँ उन्हें मुंबई की ट्रेन मिली जिसमें बैट कर वो सीधे मुंबई पहुँची हाला की कपड़ों की पहचान उन्हें अपने पिता से विराचत में मिली थी इसलिए वो इसी क्षित्र में अपने सपनों को नई उड़ान देना चाहती थी मुंबई में 500 रुपए की मिली नौकरी मुंबई पहुचने के बाद व्याशाली के पास दो वक्त की रोटी का भी कोई इंतजाम नहीं था इसलिए वो इधर उधर घुमती रही और लोगों से काम मांगने लगी आखिरकार उन्हें एक ओफिस में 500 रुपए की तंगवाह पर नौकरी मिल गई और यहीं से उन्हों ने बचत करनी भी शुरू कर दी इसके बाद व्याशाली को एक-एक सपोर्ट हाउज में 11 रुपए की सालरी वाली नौकरी मिल गई लेकिन वो स्लिप डिस्क की शिकार होगी जिससे उनकी सारी जमापूंजी इलाज में खर्च हो गई फिर उन्होंने बत और फिटनेस ट्रेनर भी काम किया फैशन इंडिस्ट्री में ऐसे बनाई अपनी पहचान अपनी कमाई से बचत करके व्याशाली शंडागुले ने एक फैशन डिजाइनिंग इंस्टिट्यूट में एडमिशन लेने की कोशिश की लेकिन उन्हें एडमिशन नहीं मिला जिसके बाद व्याशाली शंडागुले ने दूसरी जगेह से कटिंग्स और सीलाई सीख ली और फैशन से मिनार अटेंड करना शुरू कर दिया फिर व्याशाली ने 50 शुन्य रुपय का लोन लेकर अपनी एक दुकान खोल ली और धीरे धीरे उनके सपने हकीकत में तबदील होने लगे आज व्याशाली शंडागुले तीन मंजला शोरूम की मालकिन है चंदेरी सिल्क और कॉटन के प्यूजन कपड़े डिडाइन करके उन्होंने फैशन इंडिस्ट्री में अपनी एक खास पहचान बनाई है गौर तलब है कि व्याशाली शंडागुले की इस काम्याबी से हर उस शक्स को सीख लेनी चाहिए जो अपने सपनों की राह में आने वाली दिकतों से हर मान लेते हैं और अपने सपनों को साकार नहीं कर बाते हैं